सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के अमेजिंग वीडियो के अंदर। आज के वीडियो के अंदर दोस्तों हम आज सीखने वाले हैं कि metherworld के अंदर जो हमारा google authenticator code है अगर वो गुम हो जाता है, जहाँ फिर हमें जो क्यू आर कोड मिलता है अगर वो गुम हो जाता है, हमारा ओ टी पी गुम हो जाता है, अगर नहीं जनरेट हो पाता है तो उसको कैसे रिकवर किया जाए। बहुत ही ज़्यादा लोगों के यूट्यूब वीडियो के थ्रू जिन्होंने देखा हुआ है मेरा metherworld का, बहुत सारे मैसेज वो आए हुए हैं, ठीक है। तो हर किसी का यही मैसेज आ रहा है कि सर मेरा जो google authenticator code है वो गुम हो चुका है और देन कैसे उसको रिकवर करूं और देन कोड कैसे जनरेट करूं। तो दोस्तों ये वीडियो आप सबके लिए है, उसका मैं पूरा का पूरा सोल्यूशन यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, लाइक, और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और देन बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर। दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, अपना जाना है क्रोम ब्राउज़र के ऊपर। क्रोम ब्राउज़र क्रोम के ऊपर जाके आपने क्या करना है, metherworld dot com type करना है, जैसे आप देख रहे हो ऊपर, ठीक है, metherworld डॉट कॉम टाइप करना है आपने। तो देन टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है, या तो आप लॉगिन कर लो या फिर आप साइन अप कर लो, ठीक है। होप आप सबने लॉगिन करा होगा, तभी तो आपका google authenticator code है वो गुम हो गया है, है ना। तो हमें क्या करेंगे, फटाफट अपनी आईडी यहाँ पे अपन क्या करेंगे, लॉगिन कर लेंगे, ठीक है। जैसे ही हमने अपनी आईडी को लॉगिन किया तो यहाँ पे हमें क्या है कि जब अगर आपने google authenticator code है वो अपना जनरेट कर लिया होता है तो यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं आता है, ठीक है। अगर जिन्होंने नहीं किया है उनका यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा, जिन्होंने जनरेट कर लिया है उनका यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिखता है, ठीक है। उसका हल क्या है, कैसे उसको रिकवर किया जाए, उसके बारे में ये पूरी की पूरी वीडियो मैं बना रहा हूँ। डिटेल से देखना, एक एक स्टेप को ध्यान से समझना, क्योंकि अगर आपने स्किप किया तो आप कुछ चीज़ें छूट जाएंगी आपकी। तो फिर मुझे मत बोलना कि भाई आपने तो चीज़ें सोल्यूशन बताने के लिए किया था लेकिन यहाँ पे कुछ और ही हो गया, ठीक है। तो ध्यान से यहाँ पे चीज़ों को देखना और समझना। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपने आईडी को लॉगिन कर लिया, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपकी जो भी अर्निंग वगैरह यहाँ पे दिखती है, एम कैश, ई बैंक्स वगैरह, है ना, यहाँ पे आपकी दिखती है। आपको सबसे पहले क्या करना है, इस चीज़ को आपका देखो यहाँ पे ये क्या है, मोबाइल मोबाइल मोड के अंदर ये फ़ोन आपका चालू है। आपको क्या करना है, अगर आप मोबाइल फ़ोन के अंदर ही करना चाहते हो तो कर सकते हो, वरना डेस्कटॉप मोड के अंदर जाके भी कर सकते हो। आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे ये जो तीन लाइन दिख रही है, ठीक है, इसके ऊपर करना है ओके। इसके ऊपर ओके करने के बाद आपको नीचे सबसे नीचे यहाँ पे देख सकते हो सपोर्ट सिस्टम, इसके ऊपर करना है ओके, ठीक है। सपोर्ट सिस्टम के ऊपर ओके करने के बाद आपको यहाँ पे देखो, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एक मैसेज है वो करा हुआ है, ठीक है। ये मैसेज है विड्रॉल प्रॉब्लम का, सब्जेक्ट मैंने लिखा हुआ था कि विड्रॉल प्रॉब्लम मुझे आ रही है, ये अकाउंट है, ठीक है, ये टिकट नंबर है, ये यहाँ पे सारी चीज़ें यहाँ पे बताई हुई हैं, वेटिंग फॉर ए एक्शन, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ें यहाँ पे आई हुई हैं। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे सपोर्ट के ऊपर इसको ओके करना है एक बार, ठीक है। यहाँ पे सपोर्ट के ऊपर हमने ओके किया। हम क्या करेंगे, अगर ये ऐसे नहीं चलता है, आप क्या करो, इसको आप डेस्कटॉप मोड के अंदर ले लो। यहाँ पे तीन लाइन दिख रही है, तीन लाइन के ऊपर ओके किया, डेस्कटॉप मोड के अंदर इसको हमने कर लिया। जैसे हम डेस्कटॉप मोड के अंदर करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पे मैंने ये कितनी तारीख को किया था, कितने बजे किया था, ये यहाँ पे आ गया है, ठीक है। अभी हमने क्या करना है, अभी हमने क्या करना है, यहाँ पे करना है ओके, सपोर्ट के ऊपर करना है ओके, ठीक है। यहाँ पे गए, अवेटिंग के ऊपर ओके कर दिया, ठीक है। जो हमारा मैसेज था उनकी तरफ से, जो सपोर्ट सिस्टम के थ्रू यहाँ पे हमारे को जो मैसेज आया था उस पे ऊपर हमने कर दिया ओके। तो देखिए यहाँ पे हमने ना एक ऑलरेडी रिक्वेस्ट डाली हुई थी, किन के थ्रू डाली हुई थी, यहाँ पे नंदिता रॉय जो करके उनका यूज़र नेम है, ईमेल आईडी है और मोबाइल नंबर यहाँ पे मैंने मेंशन करा हुआ है, ठीक है। तो यही चीज़ें आपको मेंशन करनी है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको तीन से चार चीज़ें और दिखेंगी, यहाँ पे आपको तीन से चार चीज़ें और दिखेंगी कि आपको क्या करना है। आपकी जो भी क्वेरी होगी, आपकी क्या क्वेरी है कि मेरा google authenticator कोड है वो यहाँ पे गुम हो चुका है, मुझे उसे रिकवर कराना है, तो आपको वो चीज़ यहाँ पे टाइप करनी है, आपको वो चीज़ यहाँ पे टाइप करनी है, ठीक है। आपको क्या लिखना है, माई, यहाँ पे सिंपल सा लिखना है, my Google authenticator code has lost, please recover my Google authenticator code, ठीक है। जैसे आप ये लिखोगे और देन सबमिट करोगे, सबमिट करते ही आपका क्या होगा, ये ईमेल उनके पास चला जाएगा, सपोर्ट सिस्टम के पास, ठीक है। सैटरडे संडे मत करना क्योंकि सैटरडे संडे छुट्टी रहती है, ठीक है। मंडे को करोगे तो हो सकता है आपका ट्यूसडे तक, मंडे मंग, सोमवार को करोगे तो मंगलवार तक, वो शाम तक क्या है, मंगलवार को दोपहर तक ही एक्टिवेट हो जाता है, फिर से जनरेट आप कर सकते हो, ठीक है। आपको यहाँ पे जो आपकी प्रॉब्लम है वो क्वेरी आपने यहाँ पे डालनी है। यहाँ पे लिखा हुआ है your Query, वो लिख के नीचे नीचे सबसे पहले अपने याद रखना अपना यूज़र नेम, यूज़र नेम भरना है फर्स्ट, सेकंड आपकी जो ईमेल आईडी है जो वहाँ पे रजिस्टर्ड है वो डालनी है, तीसरा आपका मोबाइल नंबर, ठीक है। ये तीनों चीज़ें आपने यहाँ पे डाल के इसको करना है सबमिट। जैसे आप सबमिट करोगे उनके पास ये चीज़ उन आपका मैसेज है वो चला जाएगा। फिर उधर से जो रिप्लाई आएगा या तो सीधा सीधा पहले क्या होता है कि वो सीधा ही जनरेट करके छोड़ देते हैं, रिप्लाई नहीं देते, ठीक है। मेरा ये जो वाला था, ठीक है, ये जो मैंने करा हुआ है, इसका सीधा सीधा ही इसका प्रॉब्लम का हल हो गया था, इसलिए उन्होंने कोई भी रिप्लाई नहीं दिया, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, सीधा ही अपना क्या कर देते हैं कि आपका रिकवर कर देंगे, दोबारा से आप जनरेट कर सकते हो ओटीपी अपना, क्यूआर कोड आपको या फिर उसकी की मिल जाती है, ठीक है। फिर आप उसको google authenticator app के अंदर जाके उस की को डाल के आप ओटीपी जनरेट करके अपना दोबारा से स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। ऐसे करके आपको ये सोल्यूशन करना है। अगर इससे भी नहीं होता है तो फिर आप मुझे व्हाट्सअप नंबर नीचे मैंने दिया हुआ है, आप मुझे कॉन्टैक्ट है वो कर सकते हैं। दोस्तों इस मेथड को ज़रूर अपनाइए, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों के करवाए हैं, ठीक है। मुझे जो भी मैसेज आ रहे हैं, जो मेरी वीडियोस को देख के बहुत सारे दोस्त भाई मुझे मैसेज कर रहे हैं कि सर मेरा रिकवर करा दो, तो सबको मैंने ऐसा ही सोल्यूशन बताया है, तो सबके रिकवर हो गए हैं। तो आपको भी ऐसे ही करना है, सैटरडे संडे को छोड़ के ध्यान से समझो मैं बोल क्या रहा हूँ, संडे और सैटरडे को, ठीक है, छोड़ के मंडे को हमेशा सोमवार को आप मॉर्निंग में कर लो, जहाँ फिर आफ्टरनून के अंदर उनको मैसेज है वो सेंड कर दो। वो क्या करेंगे, आपको सोमवार की शाम तक जहाँ फिर मंगलवार को सुबह तक आपका वो रिकवर हो जाएगा। दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट कर कर जो बताइएगा फटाफट, और देन ऐसे ही अमेजिंग दर वीडियो के लिए हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब और देन बेल आइकन बटन को दबा लीजिए। अगर आपने अभी तक metherworld के अंदर ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमें अर्निंग है वो हो चुकी है अठारह डॉलर की। तो दोस्तों फटाफट जाएं, लिंक के ऊपर रजिस्ट्रेशन करें। न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसका वीडियो आपको नेक्स्ट वीडियो आपके पास आने वाला है। तो दोस्तों फटाफट कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को कर दीजिए लाइक और दोस्तों के साथ कर दीजिए इस वीडियो को शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।